कववा के बताय हुए 14 सुभ संकेत कववा एक ऐसा प्रानी है जिसे अच्छे या बुरे की जानकारी उसके घटने से पहले होती है सकुन सास्तर में कववे से जुड़े अनेक रोचक जानकारियों के बारे में बताया गया है तो आज के इस वीडियो में हम आपको बतायेंगे कववे के बताय हुए 14 सुभ संकेत के बारे में तो 14 वो सुभ संकेत क्या-क्या है जो कववे आपको देता रहता है यदि कववा भूमिक होता हुआ नजर आए तो भारी धन लाब होने का संकेत मिलता है रास्ते में जाते समय कववा यदि तोरण पर बैठा नजर आए तो मनोवानचित फल प्राप्ती होने वाली होती है यदि कववा मुह में रेत या फिर अनाज गीली मिट्टी या फल फूल भरकर आपके घर ले आए तो यह अचानक से धन प्राप्ती के संकेत होते हैं यदि कववा बैसाक के महिने में हरे भरे विर्च पर अपने गोशले का निर्मान करे तो यह बारिस होने का संकेत देता है यदि सुर्योदे के समय कववा आपके घर के सामने बोलता है तो यह आपके प्रतिस्ठा और धन में विर्धी का सूचक होता है यदि कववा अपने चोच में किसी वस्तर का टुकड़ा लेकर उड़ता हुआ नजर आ जाए तो यह आपके लिए सुब संकेत है रास्ते में यदि कववा अपने मुह में रोटी का टुकडा या मांस का टुकडा लिए दिखी जाए तो यह आपकी एक्छा पूरी होने के संकेत आपको मिलते हैं यदि कववा प्रात्रखाल में आपके पैर को स्वर्ष कर जाए तो यह आपकी उन्नती और धन प्राप्ति के संकेत मिलता है ठीक धोपहर से पहले यदि कववा पूरव से उत्तर दिसा या फिर पूरव या उत्तर दिसा मने से पेड़ पर बैठे कववे की अगर आपको आवाज सुनाई दे दे तो इसे स्तरी सुक का भी संकेत माना गया है यदि स्तरी के सीर पर पानी का घड़ा रखा हुआ हो और उस पर कववा आकर बैठ जाए तो यह भी स्तरी के लिए सुब माना गया है सुबह सुबह सोकर उठने के बाद यदि कववा आपके घर पर आकर काउं काउं की रट लगाया है तो इसका मतलब है कि अतित्री के आगमन के आपको संकेत कववा दे रहा है रास्ते में यदि कववा तोरण पर बैठे हुए नजर आए तो यह मनोवांचित फल मिलने का संकेत आपको मिल रहा है यात्रा पर जाते समय यदि कववा आपको दाहिने तरफ से निकल कर उसी तरफ उड़ता हुआ चला जाए तो आपके कारे होने के संकेत आपको कववा दे देता है यात्रा के समय यदि कववा आपके सामने किसी बरतन में मूर डुवा कर पानी पिता हुआ नजर आ जाए तो यह धनलाव के संकेत आपको मिलता है और आपकी यात्रा भी सफल होगी ऐसा संकेत जो है कहुआ आपको देता रहता है